धारा 370 अनुच्छेद खत्म होने के बाद सदस्यता अभियान अपनी जोर शोर पकड़ चुका है। इसी को लेकर ज्यादा बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद है सांसद तीरथ सिंह रावत। सर, देखा जाए धारा 370 का असर कल कश्मीर में भी देखा गया। बहरहाल बकरा ईद वहाँ पे बड़े जो है धूमधाम से मनाई गई। अजीत डोभाल भी लगातार सड़कों के जरिए लोगों से मिलने की कोशिश कर रहे हैं और वहीं आप क्या सोचते हैं कि 370 का असर सदस्यता अभियान पर कितना पड़ेगा?
देखिए, अनुच्छेद 370 जिस तरह प्रधानमंत्री और गृह मंत्री अमित शाह जी ने एक बहुत बड़ा स्टेप लिया, जो 70 वर्षों के बाद लोगों की जो अपेक्षाएँ थी और लोग जो चाहते थे, जो लोगों के सपने थे, वो श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने भी उसके लिए जो बलिदान किया हुए, न जाने कितनी बार सैकड़ों सैकड़ों लोग उस उस पर अपने को समर्पित किए। ये किसी से छुपा नहीं है। तो एक बहुत बड़ा इशू, बहुत बड़ा कदम मैं कह सकता हूँ कि मोदी जी ने और अमित शाह जी ने लिया है, एक साथ जोड़ने का काम किया। जम्मू कश्मीर भारत का अभिन्न अंग है, लेकिन लगता नहीं था लोगों को, क्योंकि वहाँ की अलग व्यवस्थाएँ, अलग संविधान, अलग प्रधान, अलग ध्वज, ये सारे दो निशान इस प्रकार जो चलते थे, तो लोगों को लगता था कि भारत में रहने के बाद भी ये क्यों, ये किस लिए, तो सबको एक जैसा होना चाहिए कानून, तो उसको आज साकार हुआ है।
चलिए सर, एक आखिरी सवाल जरूर पूछा जाएगा। देखा जाए तो एक महीने का सत्र होता है, सत्र के दौरान तीन तलाक पर कानून बनता है, इसके बाद चंद्रयान टू लॉन्च होता है। अब की बात कर ली जाए तो कश्मीर आज़ाद हो जाता है। अब क्या लगता है कि जो मंदिर को लेकर निर्माण का बिगुल कितने सालों से बजता हुआ आया, जिसकी शुरुआत आपकी सरकार ने करी थी, क्या वो इस जो सरकार है इसमें पूरा हो पाएगा?
देखिए, स्वाभाविक निश्चित है कि चंद्रयान की बात की आपने, उसमें सफलता हासिल की है और अनुच्छेद 370 धारा जो लोग उम्मीद नहीं कर सकते, कल्पना नहीं कर सकते इतना जल्दी सब हो जाएगा, वो भी हो गया तत्काल। और वो दृढ़ इच्छा शक्ति प्रधानमंत्री जी की और अमित शाह जी की। लेकिन राम जन्मभूमि का मुद्दा हमारा बहुत बड़ा इशू है, मुद्दा है, भावनात्मक है और राम की जन्मस्थली है, राम वहाँ पैदा हुए हैं, उनका मंदिर वहाँ बनना चाहिए, ये सब की भावनाएं हैं और बनेगा, बनकर रहेगा। लेकिन इतना ज़रूर है कि वो कोर्ट का मामला है, वो सुप्रीम कोर्ट में है, लेकिन हाँ, एक विश्वास जगह लोगों के सुप्रीम कोर्ट भी जल्दी जल्दी उसको हियरिंग कर रहा है और उसकी तारीखें दे रहा है। निश्चित है समय आने पर rammandir Ayodhya के अंदर बनेगा, भव्य दिव्य बनेगा।
शुक्रिया सर R9 TV से खास बात करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ तीरथ सिंह रावत, जिनका साफ तौर पर कहना है कि आने वाले समय में rammandir का न सिर्फ बिगुल बजेगा बल्कि नींव भी रखी जाएगी। कैमरा पर्सन जगन्नाथ के साथ मैं भावना, R9 TV, Delhi.